अगर मेहनत का कोई काम कीजिए, अगर मेहनत का कोई काम कीजिए तो थोड़ा सब्र ज़रूर रखा कीजिए, क्योंकि कहते हैं कि मेहनत का फल ज़रूर मिलता है लेकिन थोड़ी देर से मिलता है। नमस्कार, डीडी बिहार के इस बेहद खास कार्यक्रम दिशाएं में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपकी होस्ट पिंकी। आपको बता दें कि आज के हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम में हमारा विषय है फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में करियर, यानी कि आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जिस भी छात्र या छात्रा को फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में अपना करियर बनाने की ज़रूरत है या फिर वो इस क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो उन्हें किस तरह से तैयारी करनी चाहिए और उन्हें कितना ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ बेहद खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रत्नेश चौधरी सर, जो पटना में आईजीआईएमएस के सीनियर लेक्चरर हैं।
नमस्कार।
सर, बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
और सवालों का सिलसिला शुरू करने से पहले और कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले हम अपने दर्शकों को ये बता देना चाहते हैं कि अगर आपके पास भी कोई सवाल है और अगर आप उसका जवाब हमारे विशेषज्ञ से जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से हम दर्शकों को अपना नंबर बता देते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. और अब बिना विलंब किए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। सर, सबसे पहले आपके पास आएंगे और सबसे पहला सवाल तो यही हो जाता है कि फिजियोथेरेपी है क्या, क्योंकि बहुत सारे दर्शक ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता कि फिजियोथेरेपी है क्या, तो हम चाहेंगे सबसे पहले आप इसका जवाब दें।
जी। जी जी, ये बहुत ही सुंदर सा प्रश्न है।
जी।
फिजियोथेरेपी मेडिकल साइंस का एक ब्रांच है जिसमें प्रिवेंशन यानी बचाव, इलाज और जो रिहेबिलिटेशन यानी पुनर्वास, ये तीनों चीज़ें जो हैं हम तीन चीज़ों से करते हैं, जिसमें विद्युत चिकित्सा यानी इलेक्ट्रोथेरेपी है, एक्सरसाइज थेरेपी यानी व्यायाम चिकित्सा है और हाइड्रोथेरेपी यानी जल चिकित्सा, यानी तीन चीज़ों से हम लोग इलाज, बचाव और पुनर्वास करते हैं और यही बेसिकली फिजियोथेरेपी है।
जी। हम्म। हम्म।
जी, और इसका जो इतिहास है काफ़ी पुराना है, लेकिन आप मोटा मोटी मान के चलिए कि द्वितीय विश्व के युद्ध के बाद जो है पूरे विश्व में जो है फिजियोथेरेपी की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो गई, क्योंकि काफ़ी हैंडीकैप्ड जो है जो सैनिक हैं वो सामने आए और जो हमारी आज की जो दौड़ती भागती ज़िंदगी है उसमें फिजियोथेरेपी का रोल अब बहुत ही ज़्यादा है, तो इसकी हम आगे चर्चा कार्यक्रम में कर लेंगे।
जी। जी। जी।
जी।
अ, सर, अगला सवाल हमारा यह है कि फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में जो जाना चाहते हैं तो दसवीं के बाद उन्हें किस तरह से इसकी तैयारी करनी चाहिए?
हम्म। देखिए, फिजियोथेरेपी में वो सारी चीज़ें पढ़ाई होती है जो एमबीबीएस में पढ़ाई होती है। हमारे आईजीएमएस में जो एमबीबीएस के बच्चे पढ़ते हैं साथ में ही उनकी क्लास होती है, तो दसवीं के बाद जो है आप ट्वेल्थ में बायोलॉजी तो ज़रूर लें, यानी बिना बायोलॉजी के आप फिजियोथेरेपी क्षेत्र में नहीं आ सकते हैं।
हम्म। जी। जी।
और आपको जो कई राष्ट्रीय संस्थान है जहाँ पर कि आपको एडमिशन लेनी है, वहाँ पर आपको ट्वेल्थ में जो है कम से कम सिक्सटी परसेंट नंबर होने चाहिए।
जी।
तो ये दोनों चीज़ें बहुत ही क्राइटेरिया रखती हैं, यानी पीसीबी रखें यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी रखें और साथ में साठ परसेंट से ज़्यादा आपके नंबर दसवीं ट्वेल्थ में आने चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जी, तो इसका ध्यान रखना।
फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में अगर प्रवेश परीक्षा की बात करें तो उसकी प्रक्रिया क्या है?
देखिए, फिजियोथेरेपी में प्रवेश परीक्षाएँ जैसे अभी हमारे आईजीएमएस में नीट के थ्रू हो रही हैं, तो पूरे देश में जो नीट के थ्रू होती हैं उसी में रैंक के हिसाब से होती हैं।
जी। हम्म।
इसके अलावा बिहार में भी जो है नीट के थ्रू जो लोग एडमिशन ले रहे हैं। इसके अलावा जैसे बहुत सारे केंद्रीय संस्थान हैं, जैसे दिल्ली में आईपीएच है या फिर कटक में एनआईओएच है और निरतार है, तो इस तरह जो संस्थान है उनकी एक अलग परीक्षा होती है, राष्ट्रीय स्तर पर होती है और इसकी जानकारी आपको समाचार माध्यम से, पत्र जो समाचार पत्र होते हैं उनसे, उसके माध्यम से मिलती रहती है।
जी।
अभी जून में उसकी परीक्षा हुई, तो इस तरह से जो है आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा कई प्राइवेट कॉलेजेस हैं, वहाँ पर भी जो है आपके मार्क्स बेसिस पर जो है या अन्य जो आपकी योग्यता है उसके हिसाब से एडमिशन आप ले सकते हैं।
प्रवेश परीक्षा को लेकर अगर खास टिप्स देने को कहा जाए तो बच्चों को किस तरह से प्रिपरेशन करना चाहिए?
देखिए, जैसा कि मैंने पहले कहा कि जो भी एमबीबीएस में पढ़ाई होती है वही फिजियोथेरेपी में भी होती है।
हम्म।
तो आप जो चीज़ एमबीबीएस के लिए तैयारी करते हैं, नीट की तैयारी करते हैं, नीट के थ्रू आपको जाना है, तो नीट में जो भी आप तैयारी करते हैं वही तैयारी आप करें और मनोयोग से करें तो बिल्कुल आपको अच्छी सफलता मिलेगी और इस, इस कोर्स में एडमिशन मिल जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
जी।
अगर फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में बात करें कोर्स की तो कितने साल के कोर्स होते हैं और कौन-कौन से कोर्स होते हैं?
जी, अभी बैचलर इन फिजियोथेरेपी का कोर्स होता है, ये साढ़े चार साल का होता है।
जी।
इसके अलावा पीजी जिसको मास्टर्स हम कहते हैं वो दो सालों का होता है।
जी।
इसके बाद आप पीएचडी संबंध विषयों में कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको ये साढ़े चार साल और दो साल के कोर्सेज होते हैं।
हम्म।
इसके अलावा बहुत सारे फेलोशिप के कोर्सेज होते हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज होती हैं, तो इन सब विषयों पर आप आगे जाके स्टडी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जी।
तो सवालों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, लेकिन हम अपने दर्शकों को एक बार फिर से बता दें कि अगर आपके पास भी कोई सवाल है और आप उसका जवाब हमारे विशेषज्ञ से जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से हम दर्शकों को नंबर बता देते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. Sir, जिन छात्र छात्राओं को फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में जाना है वह शुरू से किस विषय का चयन करें? हालांकि ट्वेल्थ लेवल पे तो आपने कहा कि बायोलॉजी वगैरह पे ध्यान देना चाहिए, तो शुरू से अगर हम बात करें तो।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, शुरू से जो है उनको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तो पढ़नी ही चाहिए, साथ में उनको जो एक्सरसाइज से संबंधित जो चीज़ें हैं उस पर भी उन्हें विशेष ध्यान देना होगा, क्योंकि ultimately physiotherapy, exercise therapy, electrotherapy, hydrotherapy, ये तीन चीज़ों का बहुत ही ज़्यादा महत्व है।
हम्म।
तो उनको जैसे हमारा ट्रेडिशनल योग है, ऐसे योग और फिजियोथेरेपी में बहुत ज़्यादा अंतर है, लेकिन आप उस तरह उस लाइन पे चलेंगे तो थोड़ा आप जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको ज़्यादा आसानी होगी आगे की पढ़ाई में।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
साथ ही साथ जैसे स्पोर्ट्स मेडिसिन के केसेज आते हैं उसको आप देख सकते हैं, जैसे क्रिकेट मैच में किसी को चोट लगती है या हॉकी मैच में लगती है या कई जगह विकलांग संस्थानों में बहुत सारे लोग होते हैं जिनको कि रिहेबिलिटेशन किया जाता है, तो उन चीज़ों पर उनको ज़्यादा ध्यान देना होगा।
हम्म। हम्म।
ह्यूमन साइकोलॉजी उनको पढ़नी पड़ती है ज़्यादा, ये सब चीज़ों पर इस जो स्पोर्ट्स साइकोलॉजी है उस पर ज़्यादा ध्यान देना होगा।
हम्म।
तो इन विषयों पर अगर ध्यान देते हैं तो उनका जो है करियर बहुत ही अच्छा होगा।
हम्म।
जी।
अगर स्पेशली सब्जेक्ट की बात करें कि फिजियोथेरेपी के कोर्स करते समय सब्जेक्ट की बात आती है तो कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं?
हम्म। देखिए फर्स्ट ईयर में जो है एनाटमी, फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, जो बायोकेमिस्ट्री जो एमबीबीएस में पढ़ाई होती है वही सेम पढ़ाई होती है।
हम्म।
सेकेंड ईयर से फिर मेडिसिन है, सर्जरी है, जैसे एमबीबीएस में पढ़ाई होती है उसकी पढ़ाई होती है। हाँ, वहाँ पर थोड़े सब्जेक्ट जरूर बदल, बदल जाते हैं। जैसे हम लोग बताते हैं कि physiotherapy in surgical condition, physiotherapy in medical condition, तो साथ साथ जो फिजियोथेरेपी का रोल है वो भी हम लोग अलग से पढ़ाते हैं। इसके अलावा दो तीन विषय हम लोग अलग से पढ़ते हैं, जैसे बायोमैकेनिक्स एंड काइनेसोलॉजी है, तो ये बिल्कुल अलग है, एमबीबीएस में पढ़ाई नहीं होती है, या हाँ, कोई भी वेटनरी डॉक्टर्स होते हैं वो इस चीज़ को नहीं पढ़ते, लेकिन हमारे यहाँ बायोमैकेनिक्स की पढ़ाई अलग से होती है। इसके अलावा जो है
जो सब्जेक्ट आपने कहा कि अलग से पढ़ाया जाता है तो हम चाहेंगे उस पर थोड़ा सा विस्तार से आप चर्चा करें।
हम्म, बिल्कुल, जैसे मैंने इस हाथ को मोड़ा और सीधा किया तो यहाँ पर कौन सी मसल काम की है, कौन सी मांसपेशी काम कर रही है, हम उसको पढ़ते हुए एनाटॉमी में तो हम लोगों ने पढ़ लिया, इसकी फिजियोलॉजी क्या है यानी कैसे काम करता है उसको तो हमने पढ़ लिया, लेकिन ये यहाँ तक आई तो कितने डिग्री एंगल तक मुड़ा, कौन सी मसल काम की, it comes under the biomechanics.
जी। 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 हम्म। जी।
उसके लिए हम जो है बायोमैकेनिक्स अलग से पढ़ते हैं। इसके अलावा काइनेसोलॉजी होती है, जैसे कोई आदमी चल रहा है तो गेट पैटर्न हम लोग कहते हैं, या किसी की एबनॉर्मल गेट पैटर्न है तो उसकी बायोमैकेनिक्स एंड काइनेसोलॉजी जो है जो नॉर्मल बायोमैकेनिक्स काइनेसोलॉजी से अलग हो जाती है।
हम्म।
तो वहाँ पर इसका बहुत ही ज़्यादा एनालाइज होता है। जैसे आपको याद होगा मुरलीधरन का किस्सा कि मुरलीधरन अगर बॉलिंग कर रहे तो, तो एक सर्टेन एंगल पे कर रहा है, तो सारी चीज़ें जो है बायोमैकेनिक्स और काइनेसोलॉजी से ही उसको डिटेक्ट की गई, बताई गई उसको।
हम्म।
तो हम लोग जो है उस तरह की बहुत सारी मशीनें होती हैं जो आ, इंडिया में भी है, बाहर में भी है, तो उसको डिटेक्ट करते हैं कि इसकी काइनेसोलॉजी क्या है, इसकी बायोमैकेनिक्स क्या है। किसी का जैसे कोई पेशेंट है जिसको पैरालिसिस मर दिया, या आपने देखा होगा बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको कि पोलियो है, पोलियो के बच्चे चल लेते हैं, लेकिन उनको आप दूर से ही पहचान लें कि हाँ इस बच्चे को पोलियो है, तो उसकी काइनेसोलॉजी जो अलग होती है।
हम्म। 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 पोलियो है, जी।
तो वहाँ पर जो है ये हमारे लिए बहुत ही विशिष्ट एक चीज़ हो जाती है, विशिष्ट सब्जेक्ट हो जाता है। इसीलिए स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट जो है कई बार स्पेशल बायोमैकेनिक्स एक्सपर्ट बन जाते हैं और काइनेसियोलॉजिस्ट बन जाते हैं, जो आगे की पढ़ाई में होती है, पीएचडी लेवल पर या पीजी लेवल।
हम्म।
तो यहाँ पर जो है हमारी चीज़ें एमबीबीएस से बिल्कुल अलग हो जाती है।
हम्म।
इसी तरह से जो है हम लोग रिहेबिलिटेशन करते हैं, तो रिहेबिलिटेशन की पढ़ाई जो एमबीबीएस में नहीं होती या बीडीएस में नहीं होती या वेटनरी में नहीं होती है, लेकिन वहाँ पर जैसे किसी का पाँव कट गया दुर्भाग्य से, कोई सैनिक हमारा वीर सैनिक है उसके इंजरी हो गई, पैरालिसिस हो गई, तो उस वक्त जो है हमारा फिजियोथेरेपी का रोल बहुत ज़्यादा हो जाता है।
हम्म। जी। जी।
तो फिर वहाँ पर जो है हम लोग जो पुनर्वास के क्षेत्र में जो उसकी एक फिर अलग से पढ़ाई करते हैं, फिर उनकी साइकोलॉजी भी अलग हो जाती है। तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी अलग हमें पढ़नी पड़ती है।
हम्म।
फिर दो विषय होते हैं, न्यूरोलॉजी और ऑर्थोपेडिक्स, ये जो दो विषय हैं ये ग्रेज अंडर ग्रेजुएट लेवल पर यानी बीपीटी के लेवल पर हमें बहुत ज़्यादा पढ़नी होती है, जितनी एमबीबीएस में नहीं पढ़नी होती।
हम्म। जी। हम्म।
क्योंकि हम जब केस डील करते हैं तो हमारे पास जो है जो एमएस ऑर्थोपेडिक्स से जो सर्जरी करके आते हैं या न्यूरोलॉजी डीएम से करके आते हैं, उनके लेवल की हमें चीज़ें जाननी पड़ती है।
जी।
हाँ, हमारा ट्रीटमेंट का माध्यम अलग हो जाता है, लेकिन हमारा नॉलेज लेवल उसी पर लेवल पर होना चाहिए जो इस लेवल पर है, लेकिन वो अंडर ग्रेजुएट फिजियोथेरेपिस्ट की होती है।
हम्म। जी।
तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा ट्रीटमेंट प्लान और जो ट्रीटमेंट प्लान बदल जाता है, इसलिए हमारी पढ़ाई भी थोड़ी बदल जाती है।
बदल जाती है, सब्जेक्ट भी थोड़े से अलग हो जाते हैं।
जी जी बिल्कुल।
सर, फिजियोथेरेपी की पढ़ाई किस संस्थान से और कहाँ-कहाँ होती है? अगर स्पेशली ओवरऑल इंडिया की बात करें, उसके बाद हम लोग विस्तार से स्पेशली अगर बिहार की बात करें तो।
जी देखिए, 300 से ज़्यादा ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पर कि बीपीटी की पढ़ाई होती है, बैचलर इन फिजियोथेरेपी की पढ़ाई होती है। इसके अलावा करीब करीब लगभग 100 ऐसे कॉलेज जहाँ मास्टर्स इन फिजियोथेरेपी की पढ़ाई होती है।
हम्म।
और ये इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो कई जगह डिप्लोमा भी दे रहे हैं, लेकिन अब डिप्लोमा की मान्यता नहीं रह गई है।
हम्म।
लेकिन ऐसे जो 300 या लगभग जो मैं जैसा कि मैंने पहले बताया जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं वहाँ चलती हैं। और देश के जितने भी बड़े बड़े नामी हॉस्पिटल्स हैं, या जैसे आप पीजीआई चंडीगढ़ ले लें या फिर सीएमसी वेल्लोर ले लें, हमारे यहाँ पटना में आईजीएमएस में ले लें, सब जगह जो अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट फिजियोथेरेपी की पढ़ाई होती है।
हम्म। हम्म।
मेडिकल जी बिहार में भी दो ऐसे सरकारी संस्थान हैं जहाँ अंडर ग्रेजुएट कोर्स यानी बीपीटी की पढ़ाई होती है।
स्पेशली अगर बिहार की बात करें तो संस्थान के।
एक हमारा आईजीएमएस है और एक हमारा पीएमसीएच है।
जी। हम्म।
पीएमसीएच विकलांग भवन है, वहाँ पर जो है under graduate bachelor in physiotherapy की पढ़ाई होती है।
जी।
प्राइवेट सेक्टर में कई ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पीजी की भी पढ़ाई हो रही है, यूजी अंडर ग्रेजुएट की भी पढ़ाई हो रही है और उनकी मान्यता को ध्यान में रखते हुए एडमिशन लेना चाहिए।
जी।
जी।
बातचीत का सिलसिला तो जारी रहेगा। एक बार फिर से हम अपने दर्शकों को बता देना चाहते हैं कि अगर उनके पास भी कोई सवाल है और उसका जवाब वो हमारे विशेषज्ञ से जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से नंबर बता देते हैं one eight double zero three four five six one seven one. Sir, बहुत सारे छात्र छात्राएं ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन किसी अदर सब्जेक्ट से करते हैं और फिर आगे जाके उन्हें मन करता है कि मुझे फिजियोथेरेपी के क्षेत्र में अपना करियर बनाना है, तो उनके लिए क्या विकल्प है?
हम्म हम्म हम्म। देखिए, अगर उन्होंने यूजी यानी अंडर ग्रेजुएशन का कोई अन्य विषय से कर लिया हो, लेकिन अगर उनका साइंस बैकग्राउंड है बायोलॉजी के साथ, पीसीबी के साथ है, तो वो फिर से आ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ कई ऐसे लोग हैं जो बीएससी करने के बाद उन्होंने एडमिशन लिया है फिजियोथेरेपी में, या कई लोग हैं जो बीएससी पार्ट वन किया उसके बाद है, या कई लोग आर्ट्स में चले गए लेकिन उनको इच्छा हुई कि नहीं हम फिर फिजियोथेरेपी या मेडिकल कोर्स में आए, और लेकिन उनका पीसीबी होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ज़रूर होना चाहिए, तो वो इस क्षेत्र में आसानी से आ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
उनको मेहनत करनी पड़ेगी और एंट्रेंस एग्जाम दे के वो आ सकते हैं बहुत आसानी से।
मतलब साइंस कंपलसरी है।
बिल्कुल, साइंस बायोलॉजी वाला है ना, पीसीबी जो पीसीबी जो है होना ज़रूरी है, मैथ्स नहीं, सिर्फ पीसीबी होना ज़रूरी है।
हम्म, बायोलॉजी वाला। हम्म। हम्म।
जी।
फिजियोथेरेपी के कोर्स की अगर बात करें तो इसमें कुछ समय सीमा भी होती है क्या कि बच्चे इसी एज तक इसका कोर्स कर सकते हैं, मतलब एज लिमिटेशन की अगर बात करें तो?
नहीं देखिए, एज लिमिटेशन ऐसा कुछ नहीं है। साढ़े सत-, सत्रह साल जो है आपको एंट्रेंस एग्जाम देना है, उस पर तो होना ही चाहिए, ट्वेल्थ तक सत्रह साल जो होता है।
हम्म। जी।
जैसे कि मैंने पहले कहा कि नीट के थ्रू अगर एडमिशन ले रही हैं तो जो सारे जो वो सारी चीज़ें लागू होती हैं जो एमबीबीएस कोर्स पर लागू होती हैं।
हम्म, हम्म।
और आपको ध्यान होगा सुप्रीम कोर्ट ने कुछ साल पहले जो है जो उसकी मैक्सिमम एज सीमा है उसको हटा दिया था, तो यहाँ भी जो मैक्सिमम एज सीमा कोई नहीं है, तो मिनिमम एज सत्रह साल है, उसके बाद जब चाहे तो आप एंट्रेंस दे के डॉक्टर बन सकते हैं, फिजियोथेरेपी में कर सकते हैं कोर्स।
हम्म। हम्म। जी।
जी
फिजियोथेरेपी का कोर्स कंप्लीट करने के बाद या फिर कोर्स पूरा मतलब होने के बाद इंटर्नशिप की प्रक्रिया क्या है या फिर प्रैक्टिस की प्रक्रिया क्या है?
जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा प्रश्न है।
हम्म।
देखिए, जैसे हमारे आईजीएमएस में तो इंटर्नशिप के लिए बाहर के बच्चे आते हैं, जैसे हमारे यहाँ लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के लोग आते हैं, जालंधर के आते हैं, इंटीग्रल यूनिवर्सिटी लखनऊ के लोग आते हैं, भोपाल से आते हैं, दक्षिण भारत से हमारी अभी एक लड़की अभी इंटर्नशिप कर रही है, पुणे से, बेंगलुरु से आई हैं।
जी। जी।
तो इंटर्नशिप जो है, जैसे आपने साढ़े चार साल का कोर्स कर लिया, बिल्कुल बिल्कुल, तो वो आपको वहाँ से एनओसी लेना पड़ता है।
अदर स्टेट से भी बच्चे आते हैं।
आपने साढ़े चार साल का कोर्स कर लिया, अगर आपको लगता है कि नहीं हमें अच्छे संस्थान में इंटर्नशिप करनी, चूँकि बहुत मायने रखता है और जहाँ जितने ज़्यादा केसेज आएंगे, जितने अच्छा टीचर्स आएंगे, उतना अच्छा आपको एक्सपोजर होगा।
हम्म। हम्म।
तो आप जो है एनओसी लेकर के उस वहाँ अपने विभाग से लेकर के और वहाँ पर बातें बात करें और फिर आपको इंटर्नशिप करना होगा। तो एनओसी आपको ज़रूरी है, पहली बात। दूसरा है कि आपको कई बार उल्टी फीस देनी पड़ती है, जैसे हमारे यहाँ नौ हज़ार रुपये प्रति महीना जो इंटर्नशिप करने आते हैं उनको देना पड़ता है, हम नहीं देते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन अगर दो अपने कॉलेज में करेंगे तो आपको दस हज़ार बीस हज़ार रुपया महीना सरकार देगी या संबद्ध कॉलेज देगा, तो इसका भी ध्यान रखना है। तो इंटर्नशिप करना है तो आप पहले बीपीटी अपने कोर्स कर लिया और अपने जो जिस संस्थान से आपको इंटर्नशिप करनी है वहाँ पर आप एनओसी लेके जाएं और आप एलिजिबल होंगे तो इंटर्नशिप कर लेंगे।
एक सवाल और मैं करना चाहती हूँ, इंटर्नशिप के दौरान छात्र छात्राओं को क्या सिखाया जाता है, मतलब किस तरह से ट्रेनिंग की जाती है?
जी बिल्कुल। देखिए, इंटर्नशिप जो है उसका एक क्लिनिकल वैल्यू तो है ही, लीगल वैल्यू भी है।
हम्म। हम्म।
लीगल वैल्यू, कानूनी वैल्यू पहलू यह है कि आप वहाँ साइन करके दे सकते हैं, इंडिपेंडेंट आप मरीज को देख सकते हैं।
जी।
तो वहाँ पर जैसे आप पेशेंट आए तो पेशेंट का आपने हिस्ट्री लिया, फिर आपने ब्लड प्रेशर नापा, पल्स रेट लिया, उनकी समस्या है उनको उनको देखा, उनका वज़न लिया, फिर आपने उनका असेसमेंट किया, उनको तकलीफ़ क्या है। मान लीजिए किसी का गर्दन नहीं घूम रहा है, तो गर्दन नहीं घूम रहा तो यहाँ स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल है, वो मसल उनकी कितनी ज़्यादा टाइट है उसको देखते हैं हम लोग।
क्या है? जी। हम्म।
आगे हम लोग कहते हैं कि नेक के फ्लेक्सर्स मसल है वो कितने स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है, इनफ है कि नहीं है। इस तरह से उसका बेसिक जो सारा एग्जामिनेशन हम लोग करते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंगली जो है उनको बताते हैं कि हाँ इस ये बीमारी है, ये हमारा डायग्नोसिस है और इसका इलाज ये है।
हम्म।
उसके लिए आपको फिजियोथेरेपी के लिए दस दिन, बीस दिन या एक महीने या दो महीने, जो भी जैसी ज़रूरत हो आपको आना पड़ेगा। या हो सकता है बिल्कुल छोटी समस्या तो कुछ बता के हम लोग घर पे बोलते हैं, घर पे आप ट्रीटमेंट कर लें, एक्सरसाइज कर लें या अन्य ट्रीटमेंट कर लें, फिजियोथेरेपी कर लें। तो ये इंटर्नशिप हम लोग सिखाते हैं।
हम्म।
ये एक ओपीडी बात हुई।
हम्म।
इसके अलावा इंडोर पेशेंट में जो पेशेंट हमारे भर्ती होते हैं, तो भर्ती दो तीन तरह के पेशेंट होते हैं। एक तो जो है जनरल वार्ड में होते हैं, कई बार आईसीयू में होते हैं, एक बहुत ही गंभीर पेशेंट होते हैं, उसमें एचडीयू में होते हैं, वहाँ भी कई विभाग होते हैं, कैंसर से लेके दांत से लेकर के हार्ट सर्जरी, सब तरह के, कोई ट्रॉमा में है, किसी को गोली लग गई है, कोई छत से गिर गया है, तो सबको जो है हम लोग इंटर्नशिप में वहाँ सिखाते हैं, बताते हैं।
जी। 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 जी।
यानी कि जो ट्रेनिंग, क्योंकि हमारे यहाँ जो सेकेंड ईयर से ही क्लासेस के साथ प्रैक्टिकल शुरू हो, बिल्कुल सेकेंड ईयर से शुरू हो जाता है, और शुरू होने के बाद आपको इंटर्नशिप में इसको थोड़ा सा और उसको आपको बताया जाता है, आपके एक्सपोजर को और बढ़ाया जाता है।
हम्म। प्रैक्टिकल शुरू जी। हम्म। हम्म। बढ़ाया जाता।
तो इंटर्नशिप में एक लीगल पहलू जैसा कि मैंने ये बताया, और दूसरा है कि आपको कोई वहाँ एग्जाम नहीं देना, आपको दिन रात प्रैक्टिकल ही करना है, तो ये थोड़ा सा अलग हो जाता है।
हम्म। जी।
जी
हम्म। सर, फिजियोथेरेपी में करियर की कितनी संभावनाएं हैं?
देखिए, पूरी दुनिया ड्रगलेस थेरेपी की तरफ जा रही है।
हम्म।
आपने भी कोरोना काल में देखा होगा कि दुनिया में ऐसी कोई दवा नहीं है जिसने आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट किया हो, और अल्टीमेटली चेस्ट फिजियोथेरेपी ही जो है वो आपको बहुत फ़ायदा किया है।
जी। हम्म।
इसके अलावा तो और भी बहुत सारी समस्याएं हैं जो जिसमें फिजियोथेरेपी का रोल सबसे ज़्यादा है।
हम्म।
तो कैरियर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही उम्दा इसमें करियर आप बना सकते हैं, क्योंकि लोग दवा नहीं खाना चाहते हैं नंबर वन, और हम दवा तब खाते हैं या इलाज सर्जरी तब कराते हैं जब बीमारी होती है, लेकिन हम बीमार नहीं पड़े उसके लिए कौन सा एक्सरसाइज करें, तो वहाँ फिजियोथेरेपी है।
जी। हम्म। हम्म। थेरेपी।
तो वहाँ एक बहुत बड़ा स्कोप है आपका, यानी कि हर आदमी, चाहे वो कहते हैं ना, मैं कहता हूँ हमेशा कि गर्भ से लेकर कब्र तक फिजियोथेरेपी की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ एक बहुत बड़ा आपका एरिया है।
जी।
दूसरा है कि कई बार जो है दुर्भाग्यवश किसी का पैर कट गया, हाथ कट गया, या विकलांग हो गया, या जन्मजात विकलांग विकलांगता हो गई, सीपी चाइल्ड हो गया, फिर वहाँ पर फिजियोथेरेपी का रोल सबसे ज़्यादा, चूँकि वहाँ दुनिया में कोई दवा नहीं है।
जी। जी।
तो कहने का अर्थ है कि इलाज में, बचाव में और पुनर्वास में, तीनों जगह जो फिजियोथेरेपी का रोल सबसे ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
तो जब ज़्यादा है तो उसका बहुत ज़्यादा स्कोप है। चूँकि हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहाँ के लोगों को दवाएं खाना कई बार हाँ, लगता है कि दवा खाने से सब बीमारी ठीक हो जाए, ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो आज दौड़ती बढ़ती ज़िंदगी है, लाइफस्टाइल जो है हमारा वो तेज़ी से बढ़ रहा है, कंप्यूटर का जो है, मोबाइल का जो फाइव जी का ज़माना आ रहा है। तो यहाँ पर जैसे जैसे हम शरीर जो हमारा स्टैगनेंट होगा वैसे वैसे फिजियोथेरेपी की ज़रूरत बढ़ती जाएगी।
ज़रूरत पड़ेगी। हम्म।
जी, तो बहुत ज़्यादा स्कोप है इसमें। जी।
अब थोड़ी सी बीमारी का जिक्र कर लेते हैं, वो कौन-कौन सी बीमारी है जिसके इलाज के लिए फिजियोथेरेपी का इस्तेमाल किया जा रहा है?
हाँ बिल्कुल। एक लाइन में कहूँ तो दुनिया में ऐसी कोई बीमारी नहीं जहाँ फिजियोथेरेपी का रोल नहीं है, चाहे वो कैंसर के हो, दांत के मरीज हो, या हार्ट की सर्जरी की हो, पोस्ट ऑपरेटिव सर्जरी है, हड्डी नस में तो आप जानते ही हैं बिना, जैसे एक बोबाथ है, बोबाथ साहब एक बहुत बड़ा बोबाथ सेंटर है लंदन में, वहाँ एक किताब है उसकी, तो बोबाथ जो किताब है उससे पहली लाइन लिखी हुई है, it is oft said that in neurology there is accurate diagnosis but no treatment, the treatment of neurological disorders always remains in the hands of a physiotherapist.
जी। हम्म। हम्म।
उनका यह कहना है कि न्यूरोलॉजी में कोई इलाज पूरा नहीं होता, हमेशा जो है वो फिजियोथेरेपिस्ट के ही हाथ में होता है।
हम्म।
तो यहाँ पर जो है आपका बहुत ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसमें कि न्यूरोलॉजी में जहाँ कर बिना फिजियोथेरेपी का वो ठीक हो। इसी तरह कमर दर्द है, घुटना दर्द है, एड़ी में दर्द है, आपको आंखों की समस्या है, फेफड़े की समस्या है, आपको सांस फूलती है, आपको ऑपरेशन कराना है, हर जगह pre operative, post operative physiotherapy या फिजियोथेरेपी कर दी है।
हम्म। हम्म।
अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट की देश में बहुत कमी है, इसलिए जो लोगों को एक्सपोजर नहीं होता, आप अनावश्यक कई बार दवा खाते हैं, तो इससे जो है बचने की ज़रूरत है। और इस पर जो है बहुत ज़्यादा आपको स्कोप है। और ऐसा जैसा कि मैंने पहले कहा, ऐसी कोई बीमारी नहीं है जहाँ फिजियोथेरेपी का रोल नहीं है। कहीं कहीं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है, कहीं कहीं साथ में दवा के साथ में, कहीं कहीं जो है थोड़ा कम होता है, लेकिन हर बीमारी में फिजियोथेरेपी का रोल है।
किस तरह के केसेस होते हैं जहाँ पे मेडिसिन भी देना पड़ता है और फिजियोथेरेपी भी करनी पड़ती है?
बिल्कुल, जैसे आपको किसी को पैरालिसिस हो गई, ब्लड प्रेशर बढ़ा, उनकी किसी ब्रेन की किसी आर्टरी में जो है क्लॉट हो गया, हाँ, आपको पैरालिसिस हो गई, दुर्भाग्यवश किसी को पैरालिसिस हो गई। अब पैरालिसिस होने के बाद आपको करना क्या है, वहाँ मैनिटोल चला जाता है, कुछ ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ चलाई जाती हैं, कुछ एंटीबायोटिक्स चलाई जाती हैं, लेकिन हाथों में अगर ताकत लानी है तो you have to go for physiotherapy.
हम्म, तो physiotherapy.
चलना है आपको, फिजियोथेरेपी करानी है। आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, आवाज़ के लिए फेस, मान लीजिए फेशियल पाल्सी हो गया, बेल्स पाल्सी हो गया, वहाँ पर आपको फिजियोथेरेपी करनी है, उससे दवा से नहीं आएगी, आप केवल दवा से नहीं आएगी। तो कहने का अर्थ है यहाँ पर जो भी आप काम करेंगे, अगर रिकवरी हो रही है तो बिना फिजियोथेरेपी के नहीं होगा, तो सबसे ज़्यादा हो गया। इसी तरह से किसी को कमर दर्द है तो कमर दर्द के लिए हम लोग बहुत तरह के एक्सरसाइजेस बताते हैं, फिजियोथेरेपी है। कई बार दवाएं बिल्कुल नहीं सूट करती तो उनको बढ़िया, जैसे किसी का नस दब गया, बहुत ही सामान्य सी समस्या है सियाटिका की, सियाटिका है, कमर में दर्द है गया, L four L five L five S one में नस दब गया, गर्दन में सी फोर सी फाइव दब गया, बिना फिजियोथेरेपी का ठीक ही नहीं होगा। उसके लिए आपको पोस्चर करेक्शन करना है, कैसा पोस्चर होना चाहिए, बैठने की स्थिति कैसी होनी चाहिए फिजियोथेरेपिस्ट आपको बताएंगे, आपकी कुर्सी कैसी होनी चाहिए, आपका टेबल कैसा होना चाहिए, एर्गोनॉमिक्स कैसी होनी चाहिए, आपकी ड्राइविंग सीट कैसी होनी चाहिए, all things will be told by the physiotherapist. वहाँ दवा का कोई बहुत ज़्यादा रोल ही नहीं है।
जी।
तो कहने का अर्थ है कई जगह दवा का रोल होता है, कई जगह दवा बिल्कुल नहीं जरूरत होती है, कई बार जो बिल्कुल फिजियोथेरेपिस्ट बिल्कुल दोनों साथ में होते हैं।
और कहीं दोनों साथ में।
जी
जी। अगला सवाल सर, फिजियोथेरेपी की विशेषताएं क्या-क्या हैं?
देखिए, फिजियोथेरेपी जो है एक बहुत ही इमर्जिंग फील्ड है और आज पूरे देश भर में लगातार कॉलेजेस खुलते जा रहे हैं। तो ये है कि सोसाइटी, मैं हमेशा ये कहता हूँ अपने बच्चों को जब हम पढ़ाते हैं कि वही प्रोफेशन आगे बढ़ता है जो समाज की नीड्स को पूरा करता है, समाज की ज़रूरत को पूरा करेगा तो प्रोफेशन बढ़ेगा। तो सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यह एक सामान्य व्यक्ति को भी फिजियोथेरेपी की जरूरत है, जो बीमार नहीं है उसको भी फिजियोथेरेपी की जरूरत है, जो बीमार है उसको भी जरूरत है, दुर्भाग्यवश कोई विकलांग हो गया उसको भी जरूरत है।
उसको भी।
तो यह फिजियोथेरेपी की सबसे बड़ी विशेषता है। दूसरी विशेषता है कि इसमें इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, कि हम दवा खाएं तो पता लगा किडनी लीवर को हर तीन महीने छः महीने जांच कराना पड़े, ऐसा नहीं होता है।
हम्म।
तो physiotherapy, exercise therapy, electrotherapy, hydrotherapy की कोई साइड इफेक्ट नहीं है। हाँ, कहीं कोई जल जला नहीं दे, कोई सिकाई ज़्यादा नहीं कर दे, उसका आपको ध्यान जरूर रखना है। तो ये एक दूसरी विशेषता है। तीसरी विशेषता है कि यह बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर आप एक सेशन लेते हैं दो सौ तीन सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक है, लेकिन पता लगा कि आप बिल्कुल स्वस्थ हो गए दस सेशन में, तो इसका मतलब है कि बहुत सस्ता है। जिस मान लीजिए घुटने की रिप्लेसमेंट करानी है, अगर घुटना में दर्द है तो आपको एक घुटना का रिप्लेसमेंट अगर सरकारी संस्थानों में कराएंगे तो डेढ़ से दो लाख रुपये, प्राइवेट में कराएंगे तीन चार लाख, एक घुटने की बात कर रहा हूँ, तीन चार लाख रुपए करना। लेकिन अगर बढ़िया से फिजियोथेरेपी कराएं तो आपको जो है दस हज़ार बीस हज़ार में आप ठीक हो सकते हैं। तो यहाँ पर तो ये तीन मैंने प्रमुख विशेषताएं बताई और इस पर काम करने की ज़रूरत है।
जी।
जी
जी।
बातचीत का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, लेकिन यहाँ पे एक बार फिर से हम अपने दर्शकों को बता देना चाहते हैं कि अगर उनके पास भी कोई सवाल है और वो अगर हमारे विशेषज्ञ से उसका जवाब जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से नंबर बता देते हैं one eight double zero three four five six one seven one. कोई कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि उनका सवाल क्या है।
जी।
हेलो। हेलो।
हाँ हेलो।
हाँ जी, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं। हेलो। हेलो।
हाँ सुजीत सुजीत बोल रहे हैं।
जी, सवाल पूछिए सर अपना।
फिजियोथेरेपी का कोर्स जो है तो बिहार में मान्यता प्राप्त कोर्स कहाँ से कराया जाता है?
जी।
जी सुजीत जी, बहुत अच्छा प्रश्न।
और कितना अवधि का है और उसके बाद क्या भविष्य उसमें?
उसी की हम लोग चर्चा करें सुजीत जी। बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। बिहार में सरकारी तौर पर जैसा कि मैंने पहले बताया कि इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान आईजीएमएस पटना है, वहाँ पर जो है साढ़े चार साल का फिजियोथेरेपी का कोर्स चला जाता है, बीपीटी का, अंडर ग्रेजुएट।
हम्म।
इसके अलावा पीएमसीएच में जो है पटना मेडिकल कॉलेज में विकलांग भवन है, वहाँ पर अलग से पूरा कॉलेज है उसका, और वहाँ पर फिजियोथेरेपी का कोर्स चलाया जाता है साढ़े चार साल का, और ये दोनों सरकारी मान्यता प्राप्त है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा प्राइवेट के बहुत सारे कॉलेजेस हैं, आप जैसे आई एच रहा है इस तरह का, तो आप अखबारों में देख सकते हैं उसका ऐड बराबर आता रहता है इन सब जगह।
हम्म।
और ये जो आ, सरकारी है उनकी पूरी तरह मान्यता है, जो प्राइवेट है वो संबंध यूनिवर्सिटी से होते हैं और यूनिवर्सिटी उनको डिग्री डिप्लोमा देती है और उसकी मान्यता देती है।
हम्म।
तो इस पर आप ध्यान रख के वहाँ एडमिशन ले सकते हैं। तो बिहार में लगभग अभी दस ऐसे प्राइवेट स्कूल कॉलेजेस हैं, मतलब फिजियोथेरेपी के, जहाँ पर कि फिजियोथेरेपी की पढ़ाई होती है। और दूसरा एक प्रश्न था भविष्य जो है, जैसा कि मैंने पहले बताया और इस अभी वही उसी की हम चर्चा ही कर रहे थे सुजीत जी, कि फिजियोथेरेपी का भविष्य जो है बहुत ही उज्जवल है।
भविष्य में जी।
और जो सामान्य व्यक्ति हैं उनको फिजियोथेरेपी की ज़रूरत है कि वो भविष्य में उनको ब्लड प्रेशर नहीं हो, कमर दर्द नहीं हो, तो कौन सा एक्सरसाइज करे, कौन सा फिजियोथेरेपी करे, उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी।
हम्म।
अगर किसी कोई बीमार है तो उनको फिजियोथेरेपी की ज़रूरत पड़ती है, और कोई विकलांग है तो उनको फिजियोथेरेपी की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
यानी कि पूरी की पूरी पॉपुलेशन को फिजियोथेरेपी की ज़रूरत है।
हम्म।
जी
अगला सवाल सर, एक फिजियोथेरेपिस्ट की अगर बात करें तो उसकी ज़रूरी स्किल्स क्या-क्या होनी चाहिए?
बिल्कुल। देखिए, हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं कि सबसे पहले तो हमें कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए।
हम्म।
हम कहते हैं कि patient is the best teacher. हमारा सबसे अच्छा टीचर कौन है, शिक्षक कौन है, मरीज।
हम्म।
हम लोग कई बार ऐसे केसेस देखते हैं जो बिल्कुल विश्व में अकेला होता है, यूनिक होता है।
हम्म। हम्म।
तो हमें हिस्ट्री लेनी आनी चाहिए कि हम पेशेंट जो तकलीफ बता रहे हैं वो कहाँ से हो रहा है। तो एक विशेषता पहली ये होनी चाहिए हमें हाँ, किसी भी स्टूडेंट्स की। दूसरी उसकी होनी चाहिए कि सीखने की प्रवृत्ति होनी चाहिए।
सर कंटिन्यू करेंगे, लेकिन कोई कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनका सवाल जानने की कोशिश कर लेते हैं।
जी जी।
हेलो।
हेलो।
हाँ जी आंटी जी नमस्ते बोलो।
हाँ जी, आप अपना सवाल पूछिए।
मैं राजीव बोल रहा अम्बाला से। मैं कह रहा मेरे को पौने चार साल हो गए अधरंग हुआ चल नहीं सकता। ये कब ठीक होगा कैसे ठीक होगा कहाँ से ठीक हो कोई दवाई बताओ चलना फिरना हो जाए कोई रोटी पानी का काम कार कर लें खाने पीने का।
जहाँ तक मैं
पौने चार साल हो गए इनको चलने में दिक्कत है, चल नहीं पा रहे।
पौने चार साल पौने चार साल।
जी जी, आप कहाँ से बोल रहे हैं?
अम्बाला।
अम्बा अम्बाला से।
अम्बाला शहर से।
तो मेरा रिक्वेस्ट होगा कि आप अपने रिपोर्ट्स को लेकर के क्या हम लोग से मिलें तो ज़्यादा अच्छा बता पाएंगे। अगर पौने चार साल से नहीं चल पा रहे हैं तो हो सकता है कि कुछ समस्या आपको हो और हो सकता है प्रॉपर फिजियोथेरेपी नहीं मिली हो या किसी ने आपको गाइड नहीं किया हो।
हम्म।
तो मेरा निवेदन यही रहेगा कि आप इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में आएँ, आई जी एम एस में रूम नंबर 105 फिजियोथेरेपी योग विभाग, वहाँ आकर के मुझसे मिले और सारे कागजों के साथ तो मैं आपकी पूरी सहायता कर सकता हूँ। जी
जी, और ज़्यादा संभावना भी है कि आप ठीक हो सकते हैं और फिर से स्वस्थ होकर आराम से आप चल भी सकते हैं।
बिल्कुल।
सर, हम लोग चर्चा कंटिन्यू करेंगे कि फिजियोथेरेपिस्ट के लिए ज़रूरी स्किल्स क्या-क्या हैं।
हाँ, दूसरा है कि हम चूँकि साइंस से डील कर रहे हैं और ह्यूमन बॉडी से डील कर रहे हैं, तो आपको हमेशा सीखने की प्रवृत्ति होनी चाहिए।
हम्म।
ये नहीं कि मुझे सब आता है।
हम्म।
तो एक बहुत बड़ी आपको ज़रूरत होती है कि हमेशा हम सीखने की कोशिश करें। तीसरा उसमें है कि आपको जो है अन्य विभागों से जो है बातें करने की ज़रूरत होती है। जैसे मान लीजिए ऑर्थोपेडिक्स वाले हैं, उनसे हम बातें करते हैं, वो हमसे बातें करते हैं, न्यूरोलॉजी वाले हैं उनसे हम बातें करते हैं, मरीज़ के रिश्तेदारों से बातें करते हैं। तो मरीज़ के साथ साथ जो अन्य विभाग हैं उनसे भी हमारा जो है एक कम्युनिकेशन होना चाहिए, ताकि हम लोगों को बताएं कि हाँ मरीज़ का हित सर्वोपरि है और इसलिए जो है हमें कम्युनिकेशन को प्रॉपर रखना चाहिए। इसके साथ बहुत सारी विशेषताएं हैं, जैसे आपको कॉन्फ्रेंस अटेंड करने चाहिए, नई नई चीज़ें स्किल्स हैं उसको आपको जी जी
हम्म। जी सर, चर्चा कंटिन्यू रखेंगे। कोई कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनका सवाल जान लेते हैं। हेलो। हेलो,
हाँ good morning madam good evening madam.
Good evening, आप अपना नाम बताएं।
मैडम मेरा नाम मनोज हुआ मैडम।
जी मनोज, आप अपना सवाल पूछिए।
मैडम मेरी माँ का जो है साइटिका का प्रॉब्लम है मैडम।
जी।
और उनको दाएँ भाग में मतलब कमर से लेकर पैर तक बहुत दर्द रहता है, खाने बनाने में भी बहुत तकलीफ़ हो जाती है, मतलब दैनिक काम में भी बहुत तकलीफ़ हो जाती है, तो मैडम उसके लिए कुछ उपाय।
हाँ। जी। जी।
जी जी मनोज जी, ये बहुत ही आम समस्या होती जा रही है दौड़ती भागती ज़िंदगी में। क्या उनका एमआरआई हुआ है? माता जी का एमआरआई हुआ है क्या कमर का?
हाँ जी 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 सवेरा हॉस्पिटल में हुआ था सर एम आर आई।
अच्छा, हाँ, तो आप लगता है पटना में ही रहते हैं, जिस हॉस्पिटल का नाम बता रहे हो संभवतः पटना में ही है।
नहीं नहीं मैं मैं मुंगेर ज़िला से बोल रहा हूँ सर।
मुंगेर जिला,
जी, मुंगेर जिला से बोले, ठीक है। तो आप एक बार आके हमसे मिले, इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान, रूम नंबर 105, फिजियोथेरेपी योग विभाग, सभी जो रिपोर्ट्स हैं उसके साथ हैं और बिल्कुल माता जी ठीक हो जाएंगी। जो अगर एमआरआई में आपकी नस अगर माता जी का दब रहा होगा तो बिना फिजियोथेरेपी का वो ठीक नहीं होगा। कुछ दवाएं जरूर चलती हैं लेकिन सिर्फ उससे ठीक नहीं होगा ये।
साथ में फिजियोथेरेपी के।
फिजियोथेरेपी ही 95% फिजियोथेरेपी ही फ़ायदा करेगा। और यह अपने आप में बहुत बड़ा है शब्द है कि बड़ा हाँ, अच्छी फिजियोथेरेपी, क्योंकि कई बार लोग कहते हैं दस दिन फिजियोथेरेपी करे, नहीं, एक से तीन महीना आपको मिनिमम जो है लगेगा फिजियोथेरेपी करने में, ठीक होने में।
हम्म, हम्म।
लेकिन कितनी सीवियरिटी, कितना ज़्यादा नस दबा है वो मरीज़ को देखने का और एमआरआई देखने के बाद ज़्यादा अच्छा बता पाएंगे। वहाँ आके मिले आपकी माता जी ठीक हो जाएंगे। जी
जी, ज़रूरी स्किल्स की बात कर रहे थे सर।
जी तो ज़रूरी स्किल्स। फिर जैसा कि हम लोग अभी जैसे पेशेंट का ही एक फ़ोन आया कि भाई कम्युनिकेशन, तो कम्युनिकेशन के साथ साथ हमें जो रिपोर्ट्स हैं वो भी हमें जाननी चाहिए।
हम्म।
फिजियोथेरेपिस्ट को विभिन्न प्रकार के रिपोर्ट्स पढ़ने आने चाहिए, उसको कैसे कोलोबरेट करें वह करना है। जैसे अगर आउटडोर पेशेंट में आता है तो लोग हड़बड़ी में रहते हैं, लेकिन जैसे इंडोर पेशेंट हो, जो पेशेंट एडमिट है, कई बार हम लोग जाते हैं, हम लोग वार्ड में देखती करें इसको ऑपरेशन के लिए भर्ती कर लिया, नहीं इसको तो फिजियोथेरेपी से हम लोग ठीक कर सकते हैं।
जी।
तो वहाँ पर हम लोग पेशेंट के अटेंडेंट से बात करते हैं, संबंधित लोगों से बात करते हैं और फिर जो है हम कहते हैं कि आपको फिजियोथेरेपी करानी चाहिए।
हम्म। जी।
वो भी कहते हैं हाँ फिजियोथेरेपी कराइए, हमारी जगह की ज़रूरत की चीज़ नहीं है। तो कहने का अर्थ है कि हम लोग को नई रिपोर्ट्स जो है वो भी जानने की जरूरत है। इस तरह चार पांच स्किल्स जो है फिजियोथेरेपिस्ट का होना बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म, हम्म।
जी
कहते हैं कि योग से रोग दूर भागता है और यहाँ पे हम जानना चाहेंगे कि फिजियोथेरेपी और योग में क्या अंतर है?
हम्म। बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है जो कि हम लोग अभी एमबीबीएस के छात्रों को मैं ही पढ़ा, हम लोग भी पूरी टीम पढ़ा रही है पिछले दस दिनों से लगभग योग के बारे में, और नेशनल मेडिकल काउंसिल ने जो है इसको इंक्लूड कर दिया है योग को कि एमबीबीएस में आपको पढ़ना है।
जी। जी।
तो योग जो है और फिजियोथेरेपी बहुत अंतर है। योग जो है जीवन जीने की एक पद्धति है, लेकिन जो फिजियोथेरेपी वो थेरेप्यूटिक उसका आधार है, वो ट्रीटमेंट के लिए है।
जी। जी।
तो इसलिए जो है हमें इसका ध्यान रखना चाहिए कि इसमें दोनों के बीच बहुत ज़्यादा अंतर है। योग के चूँकि कई बार फ़ायदे होते हैं, थेरेप्यूटिक बेनिफिट्स होते हैं, जैसे योग में पहला है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि।
जी।
फिजियोथेरेपी में हम कहते हैं कि नहीं जी इलेक्ट्रोथेरेपी, हाइड्रोथेरेपी और फिर एक्सरसाइज थेरेपी, तो तीन चीज़ें हो गई। तो इस तरह से दोनों में काफ़ी अंतर है और बहुत सारी चीज़ें जो खासकर एक्सरसाइज थेरेपी की चीज़ें हैं वो फिजियोथेरेपी योग की जो के आसन है उससे जो थोड़ा मिलते जुलते हैं, इसलिए थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है।
जी।
लेकिन मोटे तौर पर ये जाने कि फिजियोथेरेपी जो है बीमार लोगों को कराया जाता है, योग जो है कई बार बीमार लोगों को नहीं कराया जा सकता।
जी।
मेंटली अनकॉन्शियस है, बेहोश मरीज, उसको आप योग कैसे करा सकते हैं, लेकिन जो अनकॉन्शियस मरीज उसकी फिजियोथेरेपी कराई जा सकती है।
जी।
कई बार जो है पेशेंट का रिपोर्ट्स कई बार अवेलेबल नहीं होता है तो वहाँ पर फिजियोथेरेपी कराना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन योग में हम सिम्टम देके कई बार करा सकते हैं।
जी। हम्म।
योग जीवन जीने की पद्धति है, फिजियोथेरेपी इलाज की एक पद्धति। इस तरह दोनों में, तीनों में, दोनों में काफ़ी अंतर है।
जी। जी।
जी।
जाते जाते संक्षेप में हम चाहेंगे उन छात्र छात्राओं को संदेश क्या देना चाहिएगा जो इस क्षेत्र में आना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं?
उन सभी छात्र छात्राओं को आ, मेरा संदेश यही होगा कि वो खूब मेहनत करें और कैरियर के प्रति ध्यान से अपना कॉलेज को चूज करें, अच्छे कॉलेज में एडमिशन लें और जहाँ जाएं तो सीखने की प्रवृत्ति रखें, क्योंकि आने वाला समय और हाल फिलहाल देखिए पूरा का पूरा फिजियोथेरेपी की डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ेगी जिसका हिसाब नहीं है।
जी।
और इसलिए जो है आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ें तो आपका भविष्य जो बहुत ही उज्जवल होगा और किसी से कंपेयर नहीं करें, आप अपने आप में यूनिक बने, वो ज़्यादा बेहतर है।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप आए और दर्शकों को तमाम जानकारी दी।
नमस्कार।
तो आज के हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम दिशाएं में फिलहाल इतना ही। हमारी अगली प्रस्तुति में हम फिर मिलेंगे किसी अन्य विषय को लेकर और किसी अन्य विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए DD Bihar और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।